बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं साइमा अवैस और आप देख रहे हैं मेरा चैनल variety of taste. तो जनाब आज variety of taste में आ, मैंने एक छोटा सा vlog बनाया है। आ, मैंने शेयर किया है आपके साथ अपनी एक डेली की रूटीन। मुझे बहुत अच्छा लगा है आपके साथ अपनी daily routine को शेयर करना। आपको कैसा लगा है आपने बताना है मुझे कमेंट में। तो आइए शुरू करते हैं अपना vlog, daily routine का vlog और एक special recipe है इसमें। अच्छा, यहाँ पे जो है ना वो 11:30 का टाइम है, सुबह के साढ़े ग्यारह बजे। आ, हम लोग जो है वो स्कूल से वापस आ रहे हैं, बच्चों के पेपर्स हो रहे हैं तो इसकी वजह से जो है वो उनको जल्दी छुट्टी हो जाती है। तो वॉकिंग डिस्टेंस पे है स्कूल, ज़्यादा फासला नहीं है, जस्ट फाइव टू टेन मिनट ही लगते हैं स्कूल जाने में और वापसी में भी इतना ही टाइम लगता है। तो देखें यहाँ पे हम कितनी जल्दी जो है वो अपने घर आ चुके हैं। ये हमारी स्ट्रीट है, खुली सी प्यारी सी। तो ये हमारा गार्डन है। हमने अपने घर में के आगे जो है ना वो हमारी थोड़ी सी जो जगह है ग्रीन बेल्ट, उसमें हमने पौधे शौधे लगाए हुए हैं और फाइनली जो है वो हमारा घर आ गया। अच्छा, इसके बाद जो है ना यहाँ पे एक छोटी सी refreshment थी बच्चों की टीचर्स के साथ। आ, हम लोगों ने थोड़ा सा इंजॉय किया था। आ, कुछ स्नैक्स वगैरह थे, कोल्ड ड्रिंक्स थी और बाद में जो थी वो हमने चाय वगैरह पी थी। तो हमने अपने इस थोड़े से टाइम को मेमोरेबल बनाया था। यहाँ पे जो है ना ये मैं आपको दिखा रही हूँ अपना पासपोर्ट। पासपोर्ट क्यों दिखा रही हूँ? क्योंकि अल्लाह ताला ने मुझे एक बहुत बड़ी सआदत दी है। मैं उम्रा करने जा रही हूँ और उससे बड़ी सआदत ये है कि मैं अपने वालिदैन के साथ जा रही हूँ, तो मेरे लिए ये बहुत एक खुश नसीबी की बात है। अच्छा, रात को जो है ना वो हम लोग shopping पे निकले थे, outing की थी थोड़ी सी। यहाँ पे जो है ना आ, मैंने चूँकि उम्रे पे जाना था तो मुझे कुछ चीज़ें रिक्वायर्ड थी, तो फिर हमने सोचा क्यों ना हम जो है वो जाएं और shopping करें। मॉडल टाउन लिंक रोड पे हम लोग गए थे। यहाँ ये स्टाइलों की शॉप है, बच्चों की एसेसरीज़ भी मैंने देखी थी, शूज़ वगैरह भी मैंने देखे थे, बट मुझे इनमें से कोई ख़ास चीज़ पसंद नहीं आई। तो मैंने जो था ना वो बैग लिए थे यहाँ से। आ, मुझे उम्रा के लिए बैग चाहिए था और एक कैजुअल यूज़ के लिए मुझे बैग चाहिए था। तो दोनों बैग जो थे ना आ, वो मुझे यहाँ स्टाइलों की शॉप से पसंद आ गए थे, because इनके पास जो थी ना काफ़ी ज़्यादा वैरायटी थी, बहुत अच्छी चीज़ें थी और कुछ ऑफ भी लगी हुई थी। तो मैंने दो बैग जो थे वो मैं परचेज़ किए थे, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ये मस्टर्ड कलर में है, हैंड बैग है और ये बैग पैक है जो कि मैंने स्पेशली उम्रा के लिए लिया था ग्रे कलर में।
अच्छा यहाँ पे मैं आपके साथ आज जो special recipe शेयर कर रही हूँ वो दाल की है। घर में पकाने के लिए कुछ नहीं था और मुझे समझ भी नहीं आ रही थी तो मैंने किचन के बॉक्सेस खोले तो दाल पड़ी मुझे नज़र आई तो मैंने सोचा कि ना दाल बनाऊँ। अच्छा ये मूंग और masoor ki daal है, आधा घंटा पहले मैंने इसको पानी में भिगो दिया था, हाफ़ हाफ़ कप लिया दोनों का। अब हम प्रेशर कुकर में इसको डालेंगे। साथ में ये प्याज है, एक बड़े साइज़ की प्याज है और साथ में एक बड़े साइज़ की टमाटर है, इसको मैंने काट लिया है। और वन टीस्पून जो है ना वो जिंजर गार्लिक पेस्ट है, वो भी इसमें डाल देंगे। आ, मैं यहाँ पे ना मेरी कोशिश होती है कि आसानी से रेसिपीज़ जो है वो बन जाए तो मैं जल्दी से प्रेशर में बना लेती हूँ। वन टीस्पून मैंने इसमें सुरख मिर्चों का पाउडर डाला है, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है और हाफ़ टेबल स्पून जो है वो मैंने इसमें पिंक सॉल्ट ऐड किया है। अब जो है हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आपने इतना डालना है कि आपकी इसमें दाल भी अच्छे से गल जाए और दाल जो है ना ये थोड़ी लिक्विड फॉर्म में होती है, जो ड्राई वाली दाल नहीं होती। आठ मिनट प्रेशर लगाया है और ये देखें हमारी दाल कितने अच्छे से गल चुकी है, कितनी इसका टेक्सचर कितना क्रीमी लग रहा है। यहाँ पे दो तीन स्पाइसेस मैं इसमें ऐड करूँगी। वन टेबल स्पून कुटा हुआ साबुत धनिया, वन टीस्पून और सॉरी हाफ़ टी स्पून जो है वो आ, मैंने इसमें डाला है साब गरम मसाला पाउडर। और इसके बाद जो है ना हरा धनिया मैंने इसमें डाला है। आ, इसको डालने के बाद जो है ना हम इसको कर लें एक दफ़ा अच्छे से मिक्स और इसके बाद जो है ना हम इसको लगाएंगे दाल को तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने कढ़ाई में जो है वो ऑयल डाला है। इसके बाद इसमें हम लहसुन डालेंगे। ये चार से पाँच अदद लहसुन के जवे हैं, इनको मैंने काट लिया है लंबाई की शेप में। इसको जो है ना फ्राई करेंगे एक आध मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं हमने देना, बस थोड़ा सा कलर जब चेंज हो जाए तो इसमें हरी मिर्चें और गोल वाली लाल मिर्चें जो है वो डाल देंगे। इन दोनों का टेस्ट जो है ना वो इसमें बहुत अच्छा आता है और इसका कलर भी बहुत अच्छा लगता है। जब ये फ्राई हो जाए अच्छे से तो फिर जो है ना हम इसको दाल के ऊपर जो है ना वो डाल देंगे और दाल को हमारी को लग जाएगा अच्छा सा तड़का। इसको डाल के कर लें इसको अच्छे से मिक्स और मिक्स करने के बाद जो है ना देखिए हमारी दाल कितनी जल्दी जो है वो रेडी हो गई है। प्रेशर कुकर में मैंने इसको बनाया था तो इससे आपके टाइम की जो है ना वो बचत हो जाती है। अब हम इसको बाउल में निकालेंगे। देखिए मेरी बात सुने, जब तक मैं इसको बाउल में निकाल रही हूँ आप पता क्या करें, आप जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने जानने वालों के साथ। और हाँ, अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो एक हम्बल सी रिक्वेस्ट है, इसको सब्सक्राइब करते जाएं। आपकी सब्सक्रिप्शन हमें इंकरेजमेंट देती है और हम ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करते हैं, ज़्यादा दिल लगा कर काम करते हैं। और यकीन करें सब्सक्राइब करने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, जस्ट टू से थ्री सेकेंड ही लगते हैं। दाल हमारी रेडी हो चुकी है, इसको मैंने जो है इसके ऊपर हरा धनिया थोड़ा सा स्प्रिंकल किया है। तो जनाब कैसी लगी मेरी आज की special recipe दाल वरी और मेरा व्लॉग आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। खुश रहें, अल्लाह ताला की रहमतों के साए में रहें, मेरी तरह नई नई रेसिपीज़ को ट्राई करते रहा करें। मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।